स्वागत है आपका technicalsarthi चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने Credit Card की मदद से अपने Airtel thanks app के वॉलेट में मनी ऐड कर सकते हैं। Airtel thanks app में मनी ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको Airtel thanks app को ओपन कर लेना है।
यहाँ पर हमारा जो होम पेज है कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। दोस्तों, यहाँ पर Airtel app के वॉलेट में मनी ऐड करने के लिए सबसे पहले हमें वॉलेट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप Add money का ऑप्शन देख सकते हैं। यहाँ पर सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये या अदर्स आप ऐड कर सकते हैं। तो मैं तो अदर वाले पे क्लिक कर दूंगा। इसके बाद यहाँ पर मैं एक अमाउंट फिल कर दूंगा। जैसे ही आप यहाँ पर एक अमाउंट लिख देंगे उसके बाद हमें ब्लू टिक पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं Add money करने के लिए, लेकिन मुझे यहाँ पर Credit Card से Add money करना है तो उसके लिए मैं सबसे पहले वाले माई कार्ड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर हमें अपने Credit Card के नंबर एंटर कर देने हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर नीचे जिसका भी कार्ड है उसका नाम एंटर कर देना है। उसके बाद हमें एक्सपायरी डेट एंटर कर देना है और उसके बाद हमें सी वी वी एंटर करके पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं आपको अपना कार्ड का डिटेल्स एंटर करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर कार्ड की डिटेल्स एंटर करने के बाद हमें पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पर पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यह हमें एक दूसरे पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा।
इसके बाद ओटीपी एंटर करने के लिए एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं यह प्रोसेसिंग करने लग जाता है।
दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो मनी ऐड की थी वो सक्सेसफुली ऐड हो गई है। दोस्तों, जो अमाउंट हमने ऐड किया था वो सक्सेसफुली ऐड हो गया है। दोस्तों, आप भी कुछ इसी तरीके से अपने Airtel app के वॉलेट में अपने Credit Card से अमाउंट ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.